Kratos and Thanos जो अपने यूनिवर्स के सबसे पावरफुल बीइंग माने जाते हैं, या यूं कहें वो सबसे पावरफुल बीइंग हैं। और क्या होगा अगर ये दोनों पावरफुल बीइंग आपस में फाइट करें और कौन ये एपिक बैटल जीतेगा। सो हे गाइस, मैं हूं Shaurya Satyarth and you are watching gaming generation. इस चैनल पे मैं गेम्स के स्टोरीज को हिंदी में एक्सप्लेन करता हूं एंड डिफरेंट टाइप के गेम्स टॉपिक पर भी वीडियो बनाता हूं। एंड ये एक कोलैब वीडियो है ओमनी स्पार्क के साथ।
हे गाइस, मैं हूं साहिल फ्रॉम ओमनी स्पार्क और आज के इस वीडियो में हम लोग kratos वर्सेस थैनोस के इपिक बैटल को एक्सप्लेन करेंगे।
हम ये एक्सप्लेन करेंगे कि थैनोस एंड kratos के बीच की एपिक बैटल कौन जीतेगा और कौन होगा लास्ट मैन स्टैंडिंग। सो अब without wasting any time let's begin. So एक तरफ है वो स्पार्टन वॉरियर जिसके पावर का कोई मैच नहीं।
और दूसरी तरफ है थैनोस, जिसको हराने के लिए तो एवेंजर्स तक के पसीने छूट गए थे।
दोनों ही अपने प्योर फोकस के लिए फेमस हैं। दोनों ही जो चीज़ पाना चाहें वो पाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं।
तो सबसे पहले बात करते हैं थैनोस की। तो थैनोस का जन्म हुआ था सैटर्न प्लेनेट के मून टाइटन पे। टाइटन के लोग इटर्नल स्पीसीज के थे और वो लोग लगभग इंसान जैसे ही दिखते थे, लेकिन थैनोस के अंदर में डेविएंट्स प्रजाति का जीन था। थैनोस बचपन में शांत स्वभाव का था और खून खराबे से दूर ही रहता था, लेकिन कुछ टाइम बाद थैनोस की दोस्ती एक लड़की से होती है जो कि थैनोस को कम्प्लीटली चेंज कर देती है। थैनोस उस लड़की को प्रपोज करता है, लेकिन वो लड़की कहती है कि तुम अगर मेरे बातों को मानोगे तो ही मैं तुम्हारे साथ आऊंगी। और फिर थैनोस उस लड़की के वजह से लोगों को मारने लगता है। तो गाइस, ये था थैनोस का ओरिजिन स्टोरी, वो भी शॉर्ट में।
अब अगर बात करें kratos की, तो kratos के लिए मैं एक ही लाइन बोलना चाहूँगा, kratos गॉड ऑफ वॉर है। kratos बचपन से ही काफ़ी गुस्से वाला था और बहुत ही फोकस्ड आदमी था। उसे स्पार्टा का बेस्ट वॉरियर बनना था, बट एरीज kratos के भाई डेमोस को अपने साथ किडनैप करके ले जाता है। फिर बड़ा होने के बाद kratos स्पार्टन वॉरियर बनता है। फर्दर kratos स्पार्टन जनरल बन गया। बारबेरियन से हारने के बाद kratos एरीज की हेल्प मांगता है और उसी वक्त kratos को मिलता है blade of chaos, in simple word Olympus की बर्बादी। एरीज kratos से kratos की फैमिली को मरवा देता है और ये एरीज की आखिरी गलतियों में से एक था। kratos एरीज को मार देता है, बट ज़्यूस इस बात से कुछ नहीं सीखता और ज़्यूस भी kratos से पंगा नहीं लेता है। फर्दर kratos अपना फेथ चेंज कर Zeus the god of sky को डिफीट कर ही देता है। इस दौरान वो दो बार मरता भी है और दो बार हेल में भी जाता है, पर वो अपनी ताकत से दोनों बार हेल से वापस आता है। हाँ, एक बार उसकी मदद गाया ने की थी, बट फिर भी kratos हेल से वापस आया है और ये कोई आम बात नहीं है। kratos एक एक्सट्रीमली पावरफुल बीइंग है और अगर थैनोस के खिलाफ किसी को स्टैंड करना बेस्ट ऑप्शन होगा तो वो डेफिनेटली kratos ही होगा, because Kratos god of war है। kratos किसी भी सिचुएशन में अपनी मानसिक संतुलन नहीं खोता। kratos अपने ब्रेन से फाइट करता है and this is the only reason kratos कभी भी कोई फाइट नहीं हारता, बट अगर बात दिमाग की आई है तो थैनोस भी इस जगह पर कमजोर और फूल नहीं है। अगर ब्रेन की बात करें तो थैनोस यूनिवर्स का सबसे इंटेलिजेंट बीइंग है, no doubt.
You're not the only one cursed with knowledge.
तो गाइस अब हम लोग थैनोस के पावर्स एंड एबिलिटीज़ को जानते हैं। थैनोस एक एक्सट्रीम पावरफुल टाइटन है और ये कहना गलत नहीं होगा कि थैनोस यूनिवर्स के सबसे पावरफुल बीइंग में से एक है। थैनोस आसानी से पावरफुल बीइंग जैसे कि थॉर और हल्क से फाइट करता है और उन्हें लगभग हरा भी देता है। थैनोस के एबिलिटीज़ हैं जैसे कि super human durability, super human strength और तो और थैनोस किसी भी डैमेज को आसानी से हील कर लेता है। और अगर थैनोस के पास पूरे 6 इन्फिनिटी स्टोन हो तो थैनोस नाइक ओमनीपोटेंस हो जाता है। नाइक ओमनीपोटेंस कोई छोटी मोटी पावर नहीं है, इससे थैनोस लगभग हर काम को कर सकता है। Reality control, time control, universe destruction और क्रिएशन, ये सभी काम थैनोस आसानी से कर सकता है अगर उसके पास पूरे 6 इन्फिनिटी स्टोन हो तब। और थैनोस टेलीपोर्ट भी हो सकता है। और इन सभी पावर्स के बाद थैनोस के पास 6 स्टोन्स के भी पावर्स हैं, जैसे कि स्पेस को कंट्रोल करने का पावर, रियलिटी को कंट्रोल करने का पावर, माइंड को कंट्रोल करने का पावर। पावर स्टोन की वजह से थैनोस को एक्सट्रीम पावर मिल जाता है और टाइम स्टोन की वजह से थैनोस टाइम को भी कंट्रोल कर सकता है और सोल स्टोन की वजह से सोल को।
अगर kratos के पास उसके सारे वेपन्स होंगे like golden fleece, blade of Olympus, claws of Hades and of course blade of chaos, तो kratos को हराना मुश्किल है। अगर थैनोस के पास उसके सारे इन्फिनिटी स्टोन्स हुए भी तो भी वो kratos को उस कंडीशन में नहीं हरा पाएगा। गोल्डन फ्लीस नियरली हर ब्लो और हर अटैक को रिफ्लेक्ट कर सकता है। ज़्यूस ने ब्लेड ऑफ ओलंपस kratos पर यूज किया था, बट गोल्डन फ्लीस पर एक स्क्रैच भी नहीं आया। ब्लेड ऑफ ओलंपस एक ऐसा वेपन है जिसने पूरे ओलंपस को बर्बाद कर दिया। अगर kratos के पास बूट्स ऑफ हर्मीज है तो वो नियरली साउंड की स्पीड से तेज भाग सकता है। अगर थैनोस के पास सारे इन्फिनिटी स्टोन हुए भी तो भी वो kratos को डिफीट आसानी से तो नहीं कर पाएगा, because kratos का गोल्डन फ्लीस हर इन्फिनिटी स्टोन को एब्जॉर्ब कर लेगा। सो इस सिचुएशन में थैनोस बस रियलिटी स्टोन को ही यूज कर सकता है kratos के खिलाफ। बस रियलिटी स्टोन से ही kratos नहीं बच पाएगा। और अगर kratos ने निकाला अपना हेड ऑफ मेड्यूसा, तो उस वक्त अगर थैनोस मेड्यूसा के आंखों में देखे तो थैनोस पत्थर का बन जाएगा हमेशा हमेशा के लिए। फिर kratos तो आराम से उस पत्थर को तोड़ के थैनोस को हमेशा के लिए बर्बाद कर देगा। सो अगर kratos के पास उसके वेपन्स हुए तो थैनोस तो जीत ही नहीं सकता, भले थैनोस के पास उसके सारे इन्फिनिटी स्टोन हैं या नहीं। सो गाइस अब डिसीजन पर आते हैं। अगर ये बात करें कि 1-1 फाइट में kratos थैनोस को डिफीट कर देगा तो हाँ, ऐसा हो सकता है। बट यहाँ पर ऐसा भी नहीं है कि थैनोस नहीं जीत सकता, थैनोस भी जीत सकता है और थैनोस जीत जाएगा kratos से अगर सिचुएशन थैनोस के साथ हो। सो किन किन सिचुएशन में थैनोस जीतेगा एंड किन किन सिचुएशन में kratos जीतेगा। आइए बात करते हैं।
अब बात करते हैं कि थैनोस किस सिचुएशन में जीत सकता है। अगर थैनोस के पास पूरे 6 स्टोन्स हो तो थैनोस kratos को हरा देगा, क्योंकि 6 स्टोन से थैनोस लगभग सर्वशक्तिमान बन जाता है और यूनिवर्स पे लगभग पूरा कंट्रोल थैनोस का ही होता है। लेकिन बिना इन्फिनिटी स्टोन के थैनोस के लिए बहुत ज्यादा मुश्किल होगा kratos को हराना। एक और सिचुएशन है जिसमें थैनोस kratos को हरा देगा। अगर थैनोस के पास हार्ट ऑफ यूनिवर्स हो तो थैनोस हरा देगा kratos को। हार्ट ऑफ यूनिवर्स से थैनोस नाइग ऑमनीपोटेंट नहीं बल्कि नियर ऑमनीपोटेंट हो जाता है। और थैनोस ने the heart of universe से लिविंग ट्रिब्यूनल तक को हराया था और शायद बियॉन्डर तक को हरा दे।
kratos तब डेफिनेटली 100% जीत जाएगा जब kratos के पास उसके सारे वेपन हो, लाइक गोल्डन फ्लीज। इसके बिना kratos इन्फिनिटी स्टोन को डॉज नहीं कर पाएगा। ब्लेड ऑफ ओलंपस, इसके साथ kratos अनस्टॉपेबल है। क्लॉज ऑफ हेडीज, इस वेपन से kratos थैनोस की सोल को टीयर कर सकता है। बूट्स ऑफ हर्मीज, इससे kratos थैनोस के हर अटैक से डॉज कर लेगा। सो इस सिचुएशन में थैनोस के जीतने की तो कोई चांस ही नहीं है। मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ इस सिचुएशन में kratos जीत जाएगा। और यहाँ पर एक और सिचुएशन है, kratos तब तो जीत जाएगा जब उसके पास उसके सारे वेपन्स हो, पर वो तब भी जीत जाएगा जब थैनोस के पास सारे इन्फिनिटी स्टोन नहीं हो। नो मैटर kratos के पास उसके वेपन्स हो या ना हो, मतलब अगर ये फाइट बिना वेपन्स एंड बिना इन्फिनिटी स्टोन के हो तो भी kratos इस फाइट को जीत जाएगा, because kratos के वेपन्स एंड इन्फिनिटी स्टोन ही सब कुछ डिसाइड करते हैं। Because दोनों की बॉडी स्ट्रेंथ नियरली इक्वल है। थैनोस जीतेगा जब उसकी सिचुएशन एंड इन्फिनिटी स्टोन उसके साथ हो एंड kratos के पास उसके वेपन्स ना हो।
लेकिन देखा जाए तो kratos ही इस फाइट का विनर होगा, क्योंकि Thanos with heart of universe और विथ इन्फिनिटी गॉन्टलेट इनसे kratos को हरा देगा। लेकिन ये दोनों ऑब्जेक्ट थैनोस के नहीं हैं। इन ऑब्जेक्ट्स को अगर थैनोस से छीन लिया जाए तो थैनोस के पावर्स भी छीन लिए जाएंगे। लेकिन बात करें kratos की तो kratos के पास स्पार्टन रेंज है जिसे उससे नहीं छीना जा सकता।
सो गाइज, ये था हमारा कंक्लूजन एंड कुछ सिचुएशन जहां थैनोस और kratos एक दूसरे से 1-1 फाइट में जीत सकते हैं।
तो हम दोनों ने मिलकर आपको बता दिया कि किस सिचुएशन में कौन विनर होगा।
ये epic battle no doubt bloody and deadly होगा। भले कुछ भी सिचुएशन हो, दोनों सब कुछ हैंडल करने की पावर रखते हैं, बट हमारे हिसाब से kratos एंड थैनोस अपने एडवांटेज वाले सिचुएशन में जीत जाएंगे।
तो गाइस ये था हमारा आज का कॉलेज वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ में शेयर भी कीजिएगा और हम दोनों के चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
एंड गाइस, वीडियो खत्म करने से पहले मैं फिर से एक बात हाईलाइट करना चाहता हूँ, kratos गॉड ऑफ वॉर है। So finally thanks for watching.